नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Mukesh Burdak, स्वागत है आपका हमारे इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने वीडियो को .FLV file में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। अब आपका वीडियो वो MP4, MOV कोई भी वीडियो टाइप है, जितने भी वीडियो टाइप है उनमें से कोई एक है और उसको आप .FLV file format वाले वीडियो में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट होने वाला है और आपको ये वीडियो लास्ट तक देखना चाहिए। इसके हम तीन तरीके देखेंगे कि आप कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। एक तो है कि आप PC में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, दूसरा PC और मोबाइल, और तीसरा अकेले मोबाइल में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके बारे में हम डिटेल में जानने वाले हैं। तो सबसे पहले हम PC वाला तरीका देखेंगे। आपके PC में इंस्टॉल करना है VLC media player. अगर इंस्टॉल नहीं है तो पहले डाउनलोड करें, फिर इंस्टॉल करें और उसके बाद में ओपन करें। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। इसमें मीडिया वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, उसके बाद में कन्वर्ट एंड सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और उसके बाद में आपको यहाँ पे अपना जो भी वीडियो है जिसको आप कन्वर्ट करना चाहते हैं FLV file format में, उसको यहाँ पे लाना है। तो उसको यहाँ पे लाने के लिए ये प्लस वाला सिंबल है, इस पे क्लिक करें और अब हम यहाँ से कोई भी एक वीडियो ले लेते हैं, MP4 वाला ही वीडियो ले लेते हैं। MP4 का लिया और फिर कन्वर्ट एंड सेव पे क्लिक करना है और उसके बाद में यहाँ पे ये जो प्रोफाइल वाला ऑप्शन है इसमें हमें सेलेक्ट करना है FLV। तो यहाँ देखें FLV वाला ऑप्शन अवेलेबल है क्या। यहाँ पे FLV का कोई ऑप्शन मेरे को दिख नहीं रहा है। तो यहाँ एक ये ऑप्शन है एडिट सिलेक्टेड प्रोफाइल, इसमें अपन देखते हैं ये यहाँ पे FLV का ऑप्शन दिख रहा है, इस पे क्लिक करना है और फिर सेव पे क्लिक कर देना है। देखिए मैंने क्या किया है प्रोफाइल में, यहाँ पे अपने को ये देखिए ये है FLV वाला, बट अपने को पता नहीं चला, वेब एम करके ये यहाँ पे नाम है। जबकि अपन यहाँ से जाते हैं एडिट सिलेक्टेड प्रोफाइल तो यहाँ आप देख सकते हैं FLV का ऑप्शन आ रहा है। तो जैसे ही ये करेंगे तो ये सिलेक्ट हो जाएगा और अपने को फिर करना है। और अगर ये ऑप्शन ना मिले तो आप यहाँ पे क्रिएट ए न्यू प्रोफाइल करके प्रोफाइल भी क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं ब्राउज वाले ऑप्शन पे क्लिक करने की और यहाँ पे अपने को क्या करना है, जिस भी जगह आप सेव करना चाहते हैं वो सिलेक्ट करें, वो फोल्डर सेलेक्ट करें। ये अपन ने लिख दिया है और आप ये देख सकते हैं .FLV file format में ये सेव होगा। स्टार्ट पे क्लिक कर दें। जैसे ही आप स्टार्ट पे क्लिक करेंगे ये कंप्लीट हो जाएगा। अभी अपन देख सकते हैं यहाँ पे FLV का file format वाला वीडियो आ चुका है। वीएलसी मीडिया प्लेयर के माध्यम से है और FLV है। तो इस तरह से आप अपने किसी भी वीडियो को FLV video file format में कन्वर्ट कर सकते हैं VLC media player के माध्यम से। अब हम दूसरा तरीका और देख लेते हैं। दूसरा तरीका अपना क्या है, मोबाइल और PC में आप कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो उसके लिए अपने को अपना ब्राउज़र ओपन करना है। जैसे ही अपन ब्राउज़र ओपन करते हैं तो अपने को यहाँ पे टाइप करना है कि आप किस फाइल से किस में कन्वर्ट करना चाहते हैं। तो उसके लिए हमने लिया था एम पी फोर, तो यहाँ डो एम ओ वी ले लेते हैं, M O V to F L V file format. तो जैसे ये कीवर्ड अपन लिखते हैं तो यहाँ पे अपने को वेबसाइट्स मिलती है। ये मैंने वेबसाइट यूज़ ली हुई है, अच्छे से काम करती है। अभी मैं आपको और दिखा देता हूँ। इसमें पर डे की लिमिट होती है दस से, कईयों में पाँच, कईयों में दस की फाइल कन्वर्ट करने की लिमिट होती है, ठीक है। तो यहाँ पे सेलेक्ट फाइल करें और एम ओ वी अपन ने किया है तो ये एम ओ वी वाला वीडियो पड़ा है अपने पास। ये FLV में कन्वर्ट होगा और फिर कन्वर्ट वाले बटन पे जैसे ही अपन क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये कन्वर्ट प्रोसेसिंग होके पहले अपलोड होगा, प्रोसेसिंग होगा, फिर कन्वर्ट होके डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। और मैं अभी यहाँ पे ये कन्वर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक नहीं कर रहा हूँ, इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी दस फाइल कन्वर्ट कर दी है, इसलिए वो मेरी लिमिट पूरी हो चुकी है। तो आप वो देख लें, है ना। और ये वेबसाइट अच्छे से काम करती है और इसके नीचे वाली ये दोनों वेबसाइट भी अच्छे से काम करती है, मैंने यूज़ लेके देखा है। तो ये अपने PC, लैपटॉप, मोबाइल सब डिवाइस में काम करेगा। और अब हम एक और तरीका देख रहे थे जो कि तीसरा है मोबाइल वाला, अकेले मोबाइल वाला, तो वो भी इसी से सिमिलर है। प्ले स्टोर पे जाना है अपने को और वहाँ पे सर्च करना है, जो भी आपकी फाइल है उसका नाम लिख दें और किस में कन्वर्ट करना चाहते हैं, FLV में। तो अपन MKV लिख देते हैं यहाँ पे, M K V to F L V। मैं अलग-अलग इसलिए लिख रहा हूँ कि आपको वो चीज़ पता रहे कि भाई हम सारी किसी भी फाइल से FLV में कन्वर्ट करने की बात कर रहे हैं। तो पर्टिकुलर इस कीवर्ड से तो एप्लीकेशन आपको नहीं मिलेगा, किसी भी कीवर्ड से वैसे एप्लीकेशन नहीं मिलेगा, but video converter, audio converter ढेरों पड़े हैं प्ले स्टोर पे। और ये कैसे काम करते हैं ये इनके रिव्यू से आप पता लगा सकते हैं और इसको आप डाउनलोड करके पता लगा सकते हैं। मैंने पर्सनली एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं किया तो मैं इसके बारे में बहुत ज़्यादा नहीं बता सकता, है ना। मैंने VLC media player use किया है और ये वेबसाइट्स मैंने यूज़ करके देखी हुई है, तो इसके बारे में मैं बता रहा हूँ कि ये अच्छे से काम करते हैं, इसमें कोई भी दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो आज का हमारा ये वीडियो था। वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा और इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक करें और अच्छा नहीं लगा तो कमेंट करके बताएं कि भैया क्यों अच्छा नहीं लगा। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।